आज दाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरत वीडियो सिलीशन पाओ अभी डाउटनेट करें अभशकार दोस्तो, आज का हमारा प्रशन है, समाकलन 2-3x into 3 plus 2x into 1-2x dx का हमें मान गयात करना है तो चलिए प्रशन गहल करते हैं आपे, तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे हम समाकलन के मान को आई मान लेते हैं तो आई बराबर क्या जाग हमारे पास, समाकलन 2-3x into 3 plus 2x into 1-2x dx यहाँ जाग हमारे पास, अब दिखे हम क्या करेंगे, यहाँ पे, समाकलन करने से पहले हमें यहाँ पे जो 3 फलन दिये गए हैं, हम इनका गुड़ा कर लेते हैं तो इस पूरे फलन को हम क्या करते हैं, आपर f of x मान लेते हैं, तो f of x बराबर क्या जाग हमारे पास, 2-3x into 3 plus 2x into 1-2x यहाँ आगे, अब क्या करते हैं, पहले इन दो फलन का गुड़ा करते हैं, तो क्या मिलेगा हम यहाँ से, हम इसको लिखेंगे यहाँ पे, 2-3x प्लस 2x में तो क्या मिलेगा, 3-2-6 plus, कितना हो गया, 2-4x यहाँ गया, और-3 का अ आप करेंग, तो क्या मिलेगा, 3 दरे का 9 तो minus का 9x और फिर minus 3x plus 2x कितना हो जागा minus 6x square minus 6x square यह आगे हमारे पास into 1 minus 2x तो यहां से मैं क्या मिलेगा 4x plus 4x minus 9x कितना हो गया यह हो गया हमारे पास minus 5x और यह हमारे मारे मारे 6x square मारे मारे 6x square minus 5x plus 6 into 1 minus 2x अब 1 minus 2x का गुड़ा करते हैं तो क्या मिलेगा हमें सबसे पहले एक का करिंगे तो क्या मिलेगा minus 6x square minus 5x plus 6 अब minus 2x का करिंगे तो क्या मिलेगा plus का 6 दूनी 12x cube आजाएगा और फिर minus 2 का इससे करिंगे तो plus का 5 दूनी 10 x square और कितना हो जाएगा कितना हो गया हमार पास यह हो गया हमार पास plus का 4x square plus का 4x square आगया हमार पास और देखिए minus का 5x minus का 12x कितना हो गया यह हो गया minus का 17x plus 6 dx यह आगे अब हमें यहाँ पी क्या करना है इसका समाकलन करना है तो चलिए समाकलन करते हैं उसके लिए क्या करेंगे हम समाकलन की सूत्र का उप्योग करेंगे यदि हमें दिया गया हो समाकलन x की घात n dx तो इसका मान किसके बराबर होता है इस कमान बराबर होता है, X की घात N plus 1 बटा N plus 1 plus C के बराबर होता है, तो देखिए, इस सूत्र का प्योग करके हम यहाँ पर I कमान ज्यात करेंगे, तो हम हम इन क्या मिलेगा यहाँ से? आई बराबर आज़ेगा हमारे पास देखिए हम क्या करते हैं सबसे पहले समाकलन को एक, दो, तीन, चार भागू में बाट लेते हैं तो क्या आज़ेगा हमारे पास समाकलन देखिए बारा एक अच्छा रहे तो इसको समाकलन के बाहर कर लेते हैं आज़ेगा x cube dx इसी प्रकार दिखी यहाँ पर फिर क्या अगला पत प्लस का 4x square तो प्लस 4 को बाहर कर लियते हैं आज़ेगा x square dx अगला पत क्या आज़ेगा माइनस का 17 बाहर कर लिया x dx आ गया और फिर 6 और dx समाकलन dx यहागा हमार बस अप करेंगे समाकलन तो क्या मिलेगा हमें i acquire 12 और x q का समailing करेंगे तो क्या आज़ेगा 3 प्लस 1 यहानि x की आज़ेगा 4 बात 4 तो क्या लिखेंगा x 갔 4 4 बात 4 आज़े और लिखेंगे अब अगला पत क्या है मारा देखिए चार और हमें किसका समाकलन करने X square dx इसका समाखलन क्या हो जागा X की घा 3, बटा 3, माइनस 17 और X dx का समाखलन क्या होगा X square बटा 2, तो यहां लिखेंगे X square बटा 2, प्लस 6, और यहां पर dx का समाखलन क्या होगा X plus C, तो यहां से दिखिए, 4 ती एं बारत यहां पर आजएगा 3, और कितना मिलेगा हम यहां से देखिए हमारे प्रश्ण का उत्तर हम ibd ? क्या लीख सकते है ? i bd ? आ जगा हमारे पास यह कितना हो जागा? तीन इंटूज एक्स किगा चार अकलाप बात खे क्या हमार पास, चार बाटा टीन एक्स क्यूब चार बाटा टीन ix क्यूब फिरके आज एगा हमार पास माइनस का 17 बटा दो X स्क्वेर प्लस 6 X प्लस C यह हमारे प्रशन का बिश्ट उत्तर आ गया, धन्यवाद